आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी को भी दबा दीजिए ताकि आपको नए से नए वीडियो देखने को मिल सकें। हमारे हिंदुस्तान में करवा चौथ बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। करवा चौथ के दिन निर्जला व्रत किया जाता है और रात्रि में चंद्रमा को पूजन करके अर्घ देने के बाद ही हमें अपना व्रत तोड़ना पड़ता है। अर्घ देने के लिए हमें करवा की आवश्यकता पड़ती है और पूजन करने के लिए हमारे पास करवा चौथ की इस तरह से फ़ोटो रहती है और हम अपने बड़े ही विधि विधान से करवा चौथ की पूजा करते हैं। करवा चौथ जो है कृष्ण पक्ष, कार्तिक की कृष्ण पक्ष की चौथ को, गणेश चौथ को मनाया जाता है। यह बहुत ही लोकप्रिय व्रत है। यह हमारे हिंदुस्तान में हर प्रदेशों में, अधिक से अधिक प्रदेशों में मनाया जाता है। पंजाब में तो इसे बड़ी धूमधाम से ही मनाते हैं। आज मैं आपको करवा चौथ की कथा सुना रही हूँ, सुनिए। एक सेठ जी थे, उनके यहाँ सात पुत्र थे और एक लड़की थी। सातों पुत्रों की शादी हो चुकी थी और लड़की की भी शादी उनने इसी साल की थी। तो उस लड़की का पहला करवा चौथ था। उसके सात भाई थे और माँ बाप थे, सात भाभियाँ थीं। तो माँ और भाभियाँ सबने ही करवा चौथ का व्रत किया। बड़े विधान से सुबह से स्नान ध्यान किया और दिन भर निराहार रहा। पर वो लड़की बड़ी ही कोमल थी, बहुत सुकुमार थी, इसलिए उसको व्रत करने में बड़ी दिक्कत हो रही थी। और कार्तिक की कृष्ण पक्ष की गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा भी थोड़े देर से ही उगता है, इसलिए वह छोटी सी नन्ही सी लड़की और जो है इस व्रत को करने में थकने लगी। उसका मुखमंडल जो है मलिन पड़ने लगा। तो उसके सात भाई थे, सातों भाई अपनी बहन को बहुत अधिक प्यार करते थे। वह अपनी बहन की यह स्थिति देखकर बड़े चिंतित हो रहे थे और आपस में एक दूसरे से कहने लगे कि अभी तो चंद्रमा उदय होने में बहुत टाइम है और हमारी बहन तो बहुत जल्दी कुम्हला रही है, इसका चेहरा देखो पीला पड़ रहा है, यह बेहोश सी हो रही है। तो सातों भाई परेशान हो रहे हैं और उन्होंने सातों ने विचार किया कि क्या किया जाए। तो उनने कहा, हम लोग कृत्रिम कृत्रिम चंद्रमा बना लेते हैं। तो उनने कहा, कैसे? उनने कहा, हम पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं और छन्नी ले लेते हैं तो उस पर दीपक जला लेते हैं और छन्नी ले लेते हैं और छन्नी से वह दीपक चंद्रमा का आकार ले लेगा। तो हमारी बहन को बहुत देर तक व्रत नहीं करना पड़ेगा। तो वो लड़के, सातों लड़के पेड़ पर चढ़ गए और उन्होंने दीपक जला लिया और एक लड़के ने छन्नी ले ली। एक भाई उसको छन्नी से दीपक दिखाने लगा। तो और भाई पहुँचे और कहने लगे, देखो बहन, वह चंद्रमा उदय हो चुका है, अब तुम अपना व्रत तोड़ दो। तो बहन ने चंद्रमा को देखा और बहुत खुश हुई और उसने जल्दी से चंद्रमा को अर्घ दिया और अर्घ में उसने कहा, जब हम लोग इस करवा से अर्घ देते हैं तो हम इसमें ये सात जो है सरई की सींकें होती हैं, इसमें रख लेते हैं और इस पर दीपक जला लेते हैं और इसके अंदर पानी भर लेते हैं। जो फल फूल मिष्ठान होता है वह इस दिए पे रख लेते हैं और इसके ऊपर एक जलता हुआ दिया रख लेते हैं और अर्घ से पानी निकालते हुए करवा की टोंटी से कहते हैं, चार बार चार बार हम अर्घ देते हैं। पहले कहते हैं कि अर्घ है पार्वती जी के पति शिव जी का, लो चंद्रमा अलग। इस तरह से चार बार हम पार्वती जी का नाम लेते हुए अर्घ को देते हैं। फिर उसके बाद हम चार बार अपने पति का नाम लेते हुए अर्घ को देते हैं और चंद्रमा को बढ़िया सा भोग लगाते हैं। पहले के समय में तो कच्चा पक्का सारा ही खाना बनाया जाता था और चंद्रमा को थाली परोस कर भोग लगाया जाता था। तो उस लड़की ने भी चार बार कहा कि अर्घ शिव जी की, पार्वती जी के पति शिव जी के लिए, चार बार पार्वती जी के लिए सुहाग का अर्घ दिया और फिर चार बार अपने पति के लिए दिया। और उसके बाद उसने बड़े ही मन से थाली में भोग ले जाकर चंद्रमा को भोजन कराया और उसके बाद उसने भी पानी पी लिया और भोजन कर लिया। लेकिन चंद्रमा उदय होने में तो बहुत टाइम था और उसको बहुत पहले ही इन लोगों ने चंद्रमा दिखा दिया था। जैसे ही रात हुई थी तो उसको, उनको चंद्रमा दिखा दिया था तो उसका पति मुरझा गया। तो जैसे ही पति मूर्छित हुआ तो भाइयों को बड़ा दुख हुआ कि हमारी बहन का तो पति ख़त्म हो गया हम लोगों की गलती से। तो पत्नी, उनकी बहन ने कहा कि नहीं, आप ऐसा करिए कि हमारे पति को हमारे पास सुला दीजिए। तो उन्होंने अपने पति को अपने पास सुला लिया और बारह साल तक करवा चौथ आने का इंतज़ार किया। बारह साल बाद जब करवा चौथ आया तब उन्होंने बड़े विधि विधान से करवा चौथ का पूजन किया और पूजन करने के बाद जब चंद्रमा उदय हो गया तभी उन्होंने अर्घ दिया और चंद्रमा को जैसे ही उन्होंने अर्घ दिया अपने पति के नाम का तो उनका पति उठ गया और जैसे ही उनका पति उठा, उनका सुहाग अमर हो गया। तो जब से यह करवा चौथ का व्रत हमारे हिंदुस्तान में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन महिलाएँ बहुत ही अच्छा श्रृंगार करके और पूरा दिन व्रत करके और फिर करवा चौथ की पूजा करती हैं। हमें भी चाहिए कि हम बड़े विधि विधान से करवा चौथ का व्रत रखें और करवा चौथ का पूजन करें। करवा चौथ के पूजन करने से पति की लंबी आयु होती है। धन्यवाद।